तो दोस्तों जैसे कि आप लोगों को पता ही है Redmi Note eight Pro कितना बढ़िया फ़ोन है अंडर फिफ्टीन थाउजेंड में। इसमें ना आपको पूरा कंप्लीट जो है पैकेजिंग मिल जाता है, चाहे वो कैमरा हो, चाहे वो बैटरी हो, चाहे वो प्रोसेसर हो। और दोस्तों साथ ही साथ यहाँ पे Redmi Note eight Pro का सक्सेसर भी बहुत ही जल्दी आएगा Redmi Note nine Pro नाम से। और इस फ़ोन के रिगार्डिंग ना हर दिन कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन लीक होना स्टार्ट हो चुका है। दोस्तों यहाँ पे कुछ कुछ चाइनीज सोशल वेबसाइट के ऊपर तो इस फ़ोन का हैंड्स ऑन इमेज भी लीक हो चुका है। और दोस्तों जो Redmi Note nine Pro होगा ना, इस बार भी आपको फोर जी कनेक्टिविटी के साथ दिखने को मिलेगा। फाइव जी कनेक्टिविटी इस बार भी आपको Redmi Note series के अंदर नहीं मिलेगा। और दोस्तों साथ ही साथ MediaTek का प्रोसेसर मिलेगा। और लीक इमेज के अकॉर्डिंग दोस्तों centre punch hole display design के साथ Redmi Note nine Pro आएगा। सो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग देखेंगे Redmi Note nine Pro में आपको क्या क्या फीचर स्पेसिफिकेशन मिलेगा, कब तक लॉन्च होगा ये फोन इंडिया के अंदर और दोस्तों प्राइसिंग क्या होगा, सारी डिटेल आज की इस वीडियो के अंदर। सो जल्दी से लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए tech forty two channel को। So that's being said, let's get start this video. तो दोस्तों सबसे पहले अगर इस फोन की डिज़ाइन के बारे में बात करेंगे तो Redmi Note nine Pro में आपको ग्लास बैक के साथ ग्लॉसी ग्रेडियंट फिनिशिंग मिल जाता है। पीछे आपको quad rear camera and physical fingerprint sensor देखने को मिलेगा। फ्रंट के बारे में अगर बात करेंगे तो दोस्तों सेंटर पंच होल डिस्प्ले के साथ देखने को मिलेगा और जो डिस्प्ले होगा I P S L C D display के साथ देखने को मिलेगा। एमोलेड डिस्प्ले इस बार भी आपको Redmi Note nine Pro के अंदर नहीं मिलेगा। डिस्प्ले के बारे में अगर बात करेंगे तो दोस्तों एक्सपेक्ट किया जा रहा है six point five nine inch का full H D plus display दिखने को मिलेगा Redmi Note nine Pro में। और दोस्तों साथ ही साथ क्योंकि ये एक पंच होल डिस्प्ले डिजाइन है तो इस बार आपको जो बेजल्स मिलेगा, चिन मिलेगा ना, बहुत ही छोटा दिखने को मिल जाता है। और साथ ही साथ जो स्क्रीन टू बॉडी रेशियो होगा Redmi Note nine Pro में बानवे परसेंट से भी स्क्रीन टू बॉडी रेशियो ज़्यादा मिलेगा। सो ओवरऑल जो डिज़ाइन है दोस्तों बहुत ही अच्छा दिखने को मिल जाता है पंच होल डिस्प्ले के साथ, ग्लास बैक के साथ। प्रीमियम डिज़ाइन इस बार भी आपको Redmi Note nine Pro में दिखने को मिलेगा। साथ ही साथ अगर बात करेंगे इस फोन की परफॉर्मेंस के बारे में, चिपसेट के बारे में, तो MediaTek का चिपसेट मिलेगा Redmi Note nine Pro में, जो कि है Dimensity eight hundred series chipset के साथ। इस बार आपको Redmi Note nine Pro दिखने को मिलेगा। और जो Dimensity eight hundred series chipset है ना, ये बहुत ही बढ़िया चिपसेट है और ये हाल ही में MediaTek की तरफ से लॉन्च किया गया है दोस्तों। साथ ही साथ यहाँ पे six sixty four G B and eight with one twenty eight G B internal memory के साथ dedicated S D card slot मिलेगा Redmi Note nine Pro में। अभी बात कर लेते हैं इस फोन की कैमरा के बारे में। तो दोस्तों इस बार भी आपको सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का सेंसर मिलेगा, मेन आर जी बी सेंसर, लेकिन सोनी सिक्स एटी सिक्स सेंसर के साथ देखने को मिलेगा। सैमसंग का जी डब्ल्यू वन सेंसर नहीं मिलेगा। और दोस्तों साथ ही साथ eight megapixel extra wide angle camera, दो मेगापिक्सल डेप्थ सेंसिंग एंड दो मेगापिक्सल मैक्रो लेंस के साथ देखने को मिल जाता है। फ्रंट में आपको मिलेगा पंच होल डिस्प्ले के अंदर फ्रंट फेसिंग कैमरा, जो कि एक ट्वेंटी मेगापिक्सल का सेंसर होगा। तो दोस्तों ओवरऑल जो कैमरा डिपार्टमेंट है इस फोन का काफ़ी बढ़िया रहने वाला है। और दोस्तों साथ ही साथ अगर बैटरी के बारे में बात करेंगे तो इस बार भी आपको बैटरी काफ़ी ज़बरदस्त दिखने को मिलेगा, साथ ही साथ फास्ट चार्जिंग भी बहुत ही बढ़िया दिखने को मिलेगा। दोस्तों इसमें आपको मिल जाता है साढ़े चार हज़ार एम एच का battery U S B type C port के साथ, थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जिंग इस फ़ोन में आपको दिखने को मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों बॉक्स के अंदर आपको फास्ट चार्जर नहीं मिलेगा इस फ़ोन में। अभी बात करते हैं इस फ़ोन की ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में। एंड दोस्तों इस बार आपको मिलेगा Android ten out of the box M I U I user interface के साथ। सभी तरह का फीचर सेंसर इस फ़ोन में आपको तो दिखने को मिलेगा ही मिलेगा। साथ ही साथ अगर बात करेंगे इस फ़ोन की लॉन्चिंग एंड प्राइसिंग के बारे में तो दोस्तों Redmi Note nine Pro जो है स्मार्टफोन लॉन्च हो सकता है फरवरी की एंड तक या तो फिर फरवरी की बीच में ही दिखने को मिल जाए ये फ़ोन। और दोस्तों साथ ही साथ अगर प्राइसिंग के बारे में बात करेंगे तो दोस्तों इस बार भी आपको Redmi Note series का स्मार्टफोन अंडर फिफ्टीन थाउजेंड में ही दिखने को मिलेगा, क्योंकि जितनी भी सारी प्रीवियस Redmi Note series का स्मार्टफोन लॉन्च हुआ है उसमें आपको अंडर फिफ्टीन थाउजेंड का ही प्राइसिंग दिखने को मिला है। तो इस बार भी Redmi Note nine Pro में ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है अंडर फिफ्टीन थाउजेंड में ही आपको Redmi Note nine Pro दिखने को मिल जाए। तो Redmi Note nine Pro के बारे में बस दोस्तों इतना ही था लीक्स के अकॉर्डिंग। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो सर उसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए tech forty two channel को। एंड बाकी आप नीचे कमेंट करके बोलो अपना थॉट, अपना ओपिनियन इस फोन के बारे में, क्या कुछ लगता है आपको। सो आज के लिए बस इतना ही। Thank you दोस्तों, गुड बाय।